What is diaphragm? Human body है उसको दो भागों में बांटा जाता है। अब एक तरीके से ये कह सकते हैं कि पूरी बॉडी को diaphragm ने दो हिस्सों में बांट दिया है। diaphragm से ऊपर वाला हिस्सा चेस्ट कैविटी और diaphragm से नीचे वाला हिस्सा जो होता है उसको बोलते हैं एब्डोमिनल कैविटी। ठीक है, तो ये diaphragm एक मस्कुलर लेयर होती है, डॉम शेप होती है स्ट्रक्चर में। डॉम शेप स्ट्रक्चर का मतलब इस तरीके से, ठीक है। तो ये जो डॉम शेप स्ट्रक्चर है, जो मस्कुलर लेयर है, एक मसल्स की बनी हुई सिंपल मेम्ब्रेन होती है, आप लेयर कह सकते हैं। इससे ऊपर जो हिस्सा होता है यहाँ पे लंग्स होते हैं। क्या होते हैं? लंग्स प्रेजेंट होते हैं। और नीचे की तरफ क्या होता है? एब्डोमिनल पार्ट होता है। कौन सा? Abdominal part. Lower abdomen तो एब्डोमेन का जो नीचे वाला हिस्सा होता है बिल्कुल एंडिंग वाला, उसको बोलते हैं। पर बाकी diaphragm से नीचे जो भी है इस सबको क्या बोलेंगे हम? एब्डोमिनल पार्ट, जिसमें स्टमक वगैरह ये सब ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। और diaphragm से ऊपर की तरफ लंग्स होते हैं। ये जो मेम्ब्रेन मैंने बनाई है यही है diaphragm. क्या है ये? Diaphragm.